Hello दोस्तों, techyukti में आपका स्वागत है और स्वागत है आपका फिर से AskTY के दूसरे एपिसोड में। तो पहले एपिसोड के बाद से बहुत से लोगों ने question पूछना चालू किया। तो पहले एपिसोड में हमने पाँच क्वेश्चन रखे थे, लेकिन इस इस एपिसोड में हम लोगों ने ग्यारह क्वेश्चन सेलेक्ट किए हैं। ग्यारह सेलेक्ट क्वेश्चन इसलिए कि अगर हम पाँच पाँच क्वेश्चन लेके बनाते रहें तो बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा और हमारे पास क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा हो गए थे, इसलिए हमने ग्यारह क्वेश्चन सेलेक्ट किए हैं। तो बिना कोई टाइम गंवाए हम चलिए शुरू करते हैं इस AskTY के दूसरे एपिसोड को। तो सबसे पहला क्वेश्चन है विवेक दर्जी जी का, जो विवेक दर्जी जी फाउंडर हैं best best Hindi tricks dot com के। उन्होंने क्वेश्चन पूछा, hello, I am the founder of best Hindi tricks dot com, I hope you know me. जी भाई, आपको मैं जानता हूँ, अच्छे तरीके से जानता हूँ, आपसे बातचीत होती रहती है। तो इनका क्वेश्चन है कि जब हम कार्डिंग करते हैं उसमें बीन का क्या महत्व है और ये क्या होता है। दूसरा क्वेश्चन इनका है, जब Website Hack होती है, अगर हमारे पास उस वेबसाइट का बैकअप नहीं हो तो क्या हम वापस उसके बैकअप को रिकवर कर सकते हैं? For WordPress user, thank you. सबसे पहले विवेक दर्जी जी, आपको मैं धन्यवाद करना चाहूँगा अच्छे क्वेश्चंस उठाने के लिए, और थोड़ा सा टेक्निकल है। तो सबसे पहले मैं बात करूँगा आपके पहले क्वेश्चन की, कार्डिंग करते समय, कार्डिंग करते हैं उसमें एक्चुअली देखिए, कार्डिंग वो लोग यूज करते हैं जो हैकर्स होते हैं। और हैकर्स क्यों यूज करते हैं? डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड जैसे नंबर्स को वो लोग लेने के लिए करते हैं, यानी ये फ्रॉड में काम होता है, इसका फ्रॉडगिरी में काम होता है कार्डिंग का। तो इसके बारे में मैं ज़्यादा नॉलेज मुझे नहीं है, और जितना बेसिक नॉलेज है कि कार्डिंग का जो यूज होता है हैकिंग में ही यूज किया जाता है, तो इसके बारे में मैं आपको ज़्यादा नहीं बता पाऊँगा। और मैं माफ़ी चाहूँगा, मैंने कुछ ही टॉपिक सेलेक्ट किए थे, तो आप उससे रिलेटेड पूछ सकते हैं। हालांकि हैकिंग से रिलेटेड मैं कोई जानकारी नहीं दे सकता, तो उसके लिए माफ़ी चाहूँगा। और दूसरा आपका जो है Website Hack होती है, खैर ये भी आ, हैकिंग से रिलेटेड है, लेकिन आपका वेबसाइट से रिलेटेड है, तो मैं इसको बताने में मुझे अच्छा लगेगा, मुझे खुशी होगी। देखिए, Website Hack होती है तो जाहिर सी बात है क्या हैक होता है, आपका वर्डप्रेस का लॉगिन हैक होता है या फिर आ, सी पैनल हैक होता है, वो डिपेंड करता है। या जो अगर आप होस्टिंग जहाँ से लिए होस्टिंग का ही लॉगिन आपका हैक हो जाता है। तो अगर जैसे किसी वायरस से अटैक हुआ है तो आपकी साइट तो पहले ही बंद हो जाएगी, और गूगल में आप खोलते हैं, जैसे ही किसी ब्राउज़र में ओपन करेंगे उसको, क्रोम में या फिर इंटरनेट एक्सप्लोरर किसी में भी आप ओपन करते हैं, तो वहाँ पे रेड कलर का पूरा पेज आ जाता है और वहाँ पे लिखता है कि हार्मफुल वेबसाइट, और वो साइट बंद कर दिया जाता है आपके होस्टिंग प्रोवाइडर की तरफ से। तो आप होस्टिंग प्रोवाइडर को कांटेक्ट कर सकते हैं, जिस भी ईमेल आईडी से आपने अपना होस्टिंग सेलेक्ट किया था, होस्टिंग अकाउंट बनाया था, उस ईमेल आईडी से आप कांटेक्ट करके अपने वेबसाइट को वापस पा सकते हैं। लेकिन और बैकअप का भी उसमें होता है, अगर सी पैनल हैक नहीं हुआ है सी पैनल अगर हैक नहीं हुआ है तो बैकअप आप मिल जाएगा आपको। बाकी जो वर्डप्रेस का जो एडमिन और पासवर्ड होता है वो हैक हुआ है तो आपका बैकअप जो है आसानी से मिल सकता है सी पैनल के थ्रू, जहाँ से वर्डप्रेस इंस्टॉल करते हैं। अभी मैं कंफ्यूज हूँ, आपका question मुझे क्लियर नहीं हुआ था, बाकी जितना मुझे समझ में आया मैं आपको बता दिया। तो उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा कि मैं क्या कहना चाहता हूँ। अगर फिर भी क्लियर नहीं हुआ तो आप कमेंट में फिर से पूछ सकते हैं और अगले एपिसोड में क्वेरी कर, दूर करने की कोशिश करेंगे। तो आते हैं अगले question पे, रोहित भट्ट। दूसरा question, पहला question बहुत टाइम ले लिया भाई, थोड़ा सा माफ़ कीजिएगा। और आप लोग पूरा question आप सुन के जाइएगा, इंटरेस्टिंग question है, सबको कुछ ना कुछ सीखने मिलेगा। तो दोस्तों आप ये नहीं कि आपका question पूरा हुआ तो आप निकल गए, आप और भी question सुनिए, काफ़ी इंटरेस्टिंग question है, हो सकता है आपको ना पता हो और आज कुछ सीखने मिल जाए। तो रोहित भट्ट जी, आ, उनका question है कि आपने अपने डोमेन का नाम techyukti क्यों चुना और ये आइडिया आपको कहाँ से मिला। तो रोहित भट्ट जी, आपने पहली बार नोटिस किया कि मैंने techyukti नाम क्यों सेलेक्ट किया अपने ब्लॉग के लिए। तो मैं बताना चाहूँगा कि टेक से रिलेटेड मेरा ब्लॉग है, तो टेक मैंने वर्ड लिया। और युक्ति, युक्ति का मतलब होता है कि कोई ट्रिक, कोई टिप्स, जैसे युक्ति नहीं बोलते हैं, कोई उपाय है क्या तुम्हारे पास, तो उपाय को युक्ति बोला जाता है हिंदी में, युक्ति। तो इसके लिए मैंने जो टेक से रिलेटेड उपाय हैं, टेक से रिलेटेड ट्रिक्स हैं, मैं उसको अपने वेबसाइट पर डालना चाहता था। तो उसके लिए मैं अपना नाम रखा techyukti, और ये वेबसाइट हिंदी में थी तो इसलिए मैंने युक्ति वर्ड जो था उसको हिंदी में सेलेक्ट किया, हिंदी में चूज किया इसको। तो खैर आपको समझ में आ गया होगा कि techyukti मैंने क्यों चुना। और काफ़ी यूनिक था, जब techyukti अगर मैं लिखता था तो कोई उस नाम से कुछ नहीं था, कहीं कुछ नहीं था, तो मुझे लगा कि हाँ इसमें मैं कुछ, अगर इसमें नाम मैं किसी को बोलूँगा techyukti तो गूगल में डालेगा तो मेरा ही खुल के आएगा, इसके लिए मैंने techyukti चुना। और ये आइडिया बस ब्रेन स्टॉर्मिंग करते रहो, कुछ ना कुछ तो आइडिया आ जाता है। खाली समय में बैठे रहते हैं, यही सब सोचते हैं तो आ जाता है आइडिया। तो धन्यवाद question पूछने के लिए रोहित जी, अच्छा लगा question पूछा आपने। और तीसरा question आता है सुरजीत कुशवाहा जी। खैर क्वेश्चन नंबर थ्री जो है सुरजीत कुशवाहा के तरफ से, मेरा ब्लॉग जो पहले ब्लॉगर पे था फिर मैंने उसको वर्डप्रेस पे किया और मेरा ब्लॉग टेक्नोलॉजी से रिलेटेड है और कुछ इंपॉर्टेंट न्यू पोस्ट भी करता हूँ। अब मैं कुछ पोस्ट करने के बाद अब मैं ये सोचता रहता हूँ कि क्या पोस्ट करूँ, कैसे कंटेंट डालूँ, ऐसा क्या करूँ जो सबसे अलग हो। सब सोचने में ही इतना टाइम निकल जाता है। ये प्रॉब्लम और भी ब्लॉगर्स की होगी तो प्लीज़ इसका सलूशन बताएं, इससे मेरे अलावा और भी न्यू ब्लॉगर्स की हेल्प होगी। जी ज़रूर सुरजीत कुशवाहा जी, बहुत से ब्लॉगर्स की हेल्प होगी। और न्यू ब्लॉगर का बहुत सारे ऐसे ब्लॉगर हैं जो 30-40 पोस्ट लिखने के बाद भूल जा, सोचने लगते हैं कि मैं क्या लिखूं, मुझे क्या लिखना चाहिए। तो सुरजीत जी, सबसे पहले तो आपको कोई भी काम करने से पहले एक प्लानिंग करनी चाहिए कि हाँ क्या कोई भी काम क्या अगर ब्लॉगिंग आप करना चाहते हैं तो ब्लॉगिंग में आपको ये सोचना चाहिए क्या मैं इस टॉपिक पे चालीस पचास पोस्ट लिख सकता हूँ, या फिर अगर इस टॉपिक पे मैं लिखता हूँ तो कई सालों तक मुझे बोरिंग नहीं होगा, मैं बोर नहीं होऊँगा इस टॉपिक से, और इस टॉपिक में मैं जब भी कुछ नया सीखूंगा तो लोगों को सिखाऊंगा। तो आपको ये चीज़ सोचना चाहिए कि हाँ, जो टॉपिक पे आप लिख रहे हैं, ये मत सोचिए कि अगर सामने वाला बंदा इस टॉपिक पे ब्लॉग लिख रहा है तो मैं भी उस टॉपिक पे ब्लॉग लिखूं। नहीं, आपको क्या चीज़ अच्छे से आता है, क्या चीज़ लोगों के साथ शेयर करना चाहते हो, वो चीज़ आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो सुरजीत जी, मैं आपके लिए कुछ नीचे एक दो आर्टिकल दे रहा हूँ जो मेरे द्वारा ही लिखे हुए हैं, और उस आर्टिकल का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, आप ज़रूर उसको चेक कीजिए। तो वहाँ पे लिखा रहेगा कि ब्लॉगिंग के लिए हेल्पफुल आर्टिकल, ऐसा करके डिस्क्रिप्शन में लिखा होगा, तो आप देखिए और उसको पढ़िए, ज़रूर से पढ़िएगा, आपके लिए बहुत आपको हेल्प मिलने वाली है, मैं गारंटी के साथ कह सकता हूँ। तो सुरजीत जी, question पूछने के लिए धन्यवाद आपको। फिर आते हैं अर्पित खातौर, सॉरी अर्पित जी अगर मैं आपका नाम सही से नहीं पढ़वाया तो। क्वेश्चन नंबर जो चार आपने पूछा है कि मोबाइल कैमरा में एच डी आर मोड क्या होता है और क्या हम शाओमी के एम आई फोर आई में बिना जियो ऐप के जियो सिम चला सकते हैं। सबसे पहले बात करते हैं H D R mode. H D R का तो सबसे जो फुल फॉर्म होता है उसका हाई डायनेमिक रेंज। तो इस मोड में आप जब भी फ़ोटो लेते हैं तो इसमें थोड़ा फ़ोटो लेने के टाइम में आपका जो कैमरा है प्रोसेसिंग करता है और थोड़ा टाइम लेता है उस फ़ोटो को खींचने में, क्लिक करने में। और एच डी आर मोड में क्या होता है, थोड़ा जो कलर होता है रिच होता है, जो फ़ोटो होती है अच्छी आती है। उसमें जो कलर का जो रेंज होता है ना, जो कलर का रेंज होता है वो डायनेमिक होता है, यानी कि कलरफुल आती है फ़ोटोज़। और उसके लिए आपको कैमरा थोड़ा भी हिलाना नहीं है, नहीं तो फ़ोटो बेकार हो जाती है। और एच डी आर मोड में कभी भी चलते हुए फ़ोटोज़ या फिर कहीं इवेंट का कोई फ़ोटो नहीं लेना चाहिए। अगर आप बिल्कुल फ्री हैं तो किसी चीज़ का फ़ोटो लेना चाहते हैं एच डी आर मोड में लीजिए, किसी चीज़ का अगर खींचना है आपको तो, जैसे फ्लावर हो गया ऐसा कुछ, तो उसका आपको खींचना है तो एच डी आर मोड में आप क्लिक कर सकते हैं। और शाओमी के बारे में आपने पूछा है तो शाओमी में एल टी ई है, हाँ, तो उसमें जो एम आई फोर आई शायद उसमें वोल्टी नहीं है, तो आपको जियो ऐप तो लगाना पड़ेगा। वोल्टी रहता तो फिर जियो फोर जी के बिना काम चल जाता आपका, तो जियो फोर जी वॉइस ऐप तो आपको डालना पड़ेगा। चलिए आते हैं अगले क्वेश्चन पे। What is root advantage and advantage as well as disadvantage. तो आकाश गुप्ता जी, आपने पूछा है रूट क्या है और इसके एडवांटेज और डिसएडवांटेज। खैर मैं मैं कम ही शब्दों में बताऊंगा कि रूट क्या होता है। एक्चुअली रूट का मतलब होता है जड़। फ़ोन का कोई भी फ़ोन हो उसके जड़ तक पहुंचने के लिए उसको रूट करना पड़ता है। उसके बहुत सारे एप्लीकेशन है और सॉफ्टवेयर अवेलेबल है। जड़ तक पहुंचने का मतलब कि आप उस फ़ोन को अपने तरीके से कस्टमाइज़ कर सकते हैं, यानी कि आप उसमें कोई भी ओएस डाल सकते हैं। अगर आप में कोई, जैसे लेनोवो की कंपनी है, आपका जो ओएस है लेनोवो ने बनाया है, बट आप कस्टम ओएस कोई और कंपनी का डाल सकते हैं, जैसे एम आई यू आई डाल सकते हैं, कोई और यू आई डाल सकते हैं। और आपके पास अगर आपके फ़ोन का कोई वो नहीं आया, लेटेस्ट वर्जन नहीं आया, जैसे एंड्रॉयड नॉगट नहीं आया, तो आप एंड्रॉयड नॉगट किसी और फ़ोन का जो रोम बना होगा कस्टम रोम, उसको आप डाल सकते हैं। तो रूट करने के बाद ही वो पॉसिबल होता है। और बहुत सारे प्ले स्टोर में एप्लीकेशन है जो रूट के लिए ही होते हैं, तो आप वहाँ से सिर्फ रूट के लिए आप यूज कर सकते हैं। तो ऐसे में आपको रूट करना पड़ता है। तो रूट के एक कुछ फ़ायदे हो गए और जो यूजेज होते हैं वो थे। डिसएडवांटेज मैं ये कहूँगा कि बहुत सारी कंपनियाँ वारंटी नहीं देती हैं अगर आप वारंटी पीरियड के अंदर रूट करते हैं तो। और रूट करने में बोला जाता है रूट अगर गलत तरीके से करती हैं तो डेड होने का भी चांस रहता है। खैर डेड तो नहीं होता है, 90% चांस है कि डेड नहीं होता है, बट कभी-कभी ऐसा हो जाता है कि रूट करते समय कुछ हुआ तो प्रॉब्लम कर सकता है। इसके लिए बैटरी आपका चार्ज रहना चाहिए और कंप्यूटर से कीजिए। होप करता हूँ आकाश जी कि आपको समझ में आया होगा कि रूट और इसके एडवांटेज वगैरह क्या है। और इसका मैं पोस्ट नीचे लिंक दे देता हूँ, मैंने 2-3 पोस्ट लिखे थे अपने वेबसाइट पे, तो आप लोगों ने शायद नहीं पढ़ा होगा। तो रूट के बारे में मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया हूँ, आप वहाँ से आर्टिकल भी पढ़ सकते हैं। सौरभ कुशवाहा जी, question पूछने के लिए धन्यवाद। इनका question ये है कि I want to start my company which are producing some products. Okay, very nice. I want to selling these products by using e commerce online internet by home delivery. Wow. So I want to know how can I develop my website software. I don't know about software development but having some knowledge about coding language C and C plus plus. So please suggest me what should I do. तो सी और सी प्लस प्लस आने से तो मुझे नहीं लगता कि और भी आप कर सकते हैं अगर आपको वेबसाइट डेवलप करना नहीं आता है तो। खैर इसमें कोडिंग की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, थोड़ा सा टेक्निकल होता है। इस तरह की वेबसाइट बनाने के लिए आपको एक होस्टिंग खरीदनी पड़ती है और होस्टिंग खरीदने के बाद ई कॉमर्स की कोई भी आप ई कॉमर्स वाली सॉफ्टवेयर जैसे वर्डप्रेस वगैरह इंस्टॉल किया जाता है, वैसे ई कॉमर्स की साइट के लिए भी इंस्टॉल किया जाता है। तो अगर आप ब्लू होस्ट से लेते हैं तो ब्लू होस्ट में भी आपको मिल जाता है। तो इसका कुछ खर्च आता है, ब्लू जो होस्टिंग का अगर आप 5000 तक की होस्टिंग लेते हैं, फिर डोमेन का खर्च आता है 200-300, और उसके बाद से जो भी अगर आप किसी और से डिज़ाइन करवाना चाहते हैं, किसी और से करवाना चाहते हैं, तो उसका जो चार्ज होगा पर्सनल चार्ज अपना लेगा। तो मैं आपको सजेशन देना चाहूँगा कि आप अभी कंपनी स्टार्ट कर रहे हैं, अगर बड़े लेवल की है तो खर्च उर्च करके वेबसाइट बनवाइए उसकी। अगर बड़े लेवल की नहीं है, आप कम बजट में इसको करना चाहते हैं तो आप फेसबुक पे भी ई कॉमर्स का ऑप्शन आता है, फेसबुक से भी आप अपने प्रोडक्ट को सेल कर सकते हैं और बहुत ही अच्छा है। और फेसबुक में आप आराम से उन लोगों तक अपनी प्रोडक्ट को पहुंचा सकते हैं जो इंटरेस्टेड होंगे आपके प्रोडक्ट में, जो उन आ, वैसे ऑडियंस होगी जो आपके प्रोडक्ट को लाइक करेगी, उन, उन तक आसानी से पहुंचा सकते हैं उसको। तो मुझे लगता है आपको फेसबुक ट्राई करना चाहिए। तो सौरभ कुशवाहा जी, आपने ब्लॉग प्रमोशन के लिए बोला है तो आपका शायद ब्लॉग भी हो, बट ब्लॉग प्रमोशन के लिए आपने बोला है तो प्लीज़ कमेंट में अपना ब्लॉग दे दीजिए ताकि मैं अगले वीडियो में मैं ब्लॉग का प्रमोशन कर सकूं। तो सौरभ जी बहुत बहुत धन्यवाद question पूछने के लिए, काफ़ी इंटरेस्टिंग question रहा आपका। डॉक्टर अरुण तिवारी, ओ डॉक्टर साहब नमस्कार। पेटीएम रिचार्ज चाहिए इनको प्राइस में। question, इनका question जो है how to grab Hindi text from image. तो अरुण जी डॉक्टर साहब, सॉरी डॉक्टर साहब, आपने पूछा है कि हिंदी टेक्स्ट को इमेज से कैसे लें। तो बहुत सारे ऐसे ऑनलाइन वेबसाइट है जहाँ पे जैसे ही आप इमेज को अपलोड करते हो तो वहाँ पे उसका टेक्स्ट बन के निकल आता है और उसको आप कॉपी कर सकते हो। उस वेबसाइट का नाम है I two O C R, screen पे भी लिख के आ रहा है I two O C R dot com. यहाँ पे आप कर सकते हैं, जो भी आपका मतलब इमेज क्लिक करने के बाद कॉपी उसको कर सकते हैं, वहाँ से टेक्स्ट निकल आएगा, कॉपी कर सकते हैं। और एप्लीकेशन भी आती होंगी, एंड्रॉयड एप्लीकेशन, बाकी उसका ख्याल नहीं है, लेकिन इस वेबसाइट का मुझे पहले से पता था। तो आप I I two O C R dot com पर आप जा सकते हैं और अपना जो भी काम है कर सकते हैं। डॉक्टर साहब, हो उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा। शेख साहिल, शेख साहिल जी पूछते हैं कि Wifi Hack Kaise Kare. ओ माय गॉड, तो Wifi Hack करने का अगर तरीका इंटरनेट पे कहीं भी आपको मिलता है, Wifi Hack करना इतना आसान नहीं है। आसान क्या, मुझे नहीं लगता कि Wifi Hack हो सकता है, बट इसके कुछ जो होते हैं कि होते हैं बैकडोर से, तो आप उनका लॉगिन वगैरह डिटेल पता कर सकते हैं और उसके थ्रू आप हैक कर सकते हैं। लेकिन एक बार आपको कम से कम कनेक्ट होना चाहिए उस वाईफाई में जिसको आप हैक करना चाहते हैं। एक बार आप कनेक्ट हो गए तो हैक करके उसको उसका पासवर्ड चेंज कर सकते हैं। तो साहिल जी, आपका क्वेश्चन जो है Wifi Hack Kaise Kare, थोड़ा सा मुश्किल है। और तो Wifi Hack, Wifi Hack करना, व्हाट्सएप हैक करना, फेसबुक हैक करना, देखिए इजी चीज़ नहीं है। वो हैक तभी होता है जब सामने वाला कुछ गलती करता है और उस गलती की सज़ा यही होती है कि वो अपना एडमिन पैनल खो देता है, यानी अपना हैक करवा देता है। बाकी किसी की सिक्योरिटी इतनी कमज़ोर नहीं कि कोई भी उसको हैक कर ले। जैसे व्हाट्सएप को बोलते हैं कि लोग हैक कर लेते हैं, फेसबुक हैक कर लेते हैं, तो फेसबुक इतना कमज़ोर नहीं, व्हाट्सएप इतना कमज़ोर नहीं, गूगल जीमेल इतना कमज़ोर नहीं कि कोई भी हैक कर ले। तो वो चीज़ डिपेंड करता है जो यूज़र है वो किस तरीके से यूज़ कर रहा है, क्या पासवर्ड डालता होगा, उसके मेंटालिटी के ऊपर डिपेंड करता है और कहाँ कहाँ वो लॉगिन करता है, तो तभी हैक होता है वो चीज़, उसके गलती की वजह से होता है, ना कि कंपनी के गलती की वजह से। तो उम्मीद करता हूँ साहिल जी आप समझ गए होंगे। सॉरी, क्वेश्चन नंबर नाइन, नदीम जी पूछते हैं कि क्वेश्चन जो बहुत लोग वीडियो स्टार्ट करने के बाद फ़ौरन ही देखना बंद कर देते हैं, चाहे वो इंटरेस्टिंग यूजफुल वीडियो हो, सो उस वो उसके इसलिए कि वीडियो में बैकग्राउंड म्यूजिक का आवाज़ इतना ज़्यादा होता है कि चैनल एडमिन की आवाज़ ठीक से सुनाई नहीं देता, तो वीडियो वीडियो देखना देखने का फ़ायदा क्या होता है, सो नहीं देखते। सो ये जानना है कि बहुत वीडियो ऐसे हैं जिसमें स्टार्ट होने में बैकग्राउंड म्यूजिक चालू हो जाती है, इसकी वजह एंड सोल्यूशन क्या है। आपका क्वेश्चन काफ़ी कॉम्प्लेक्स था और मैं कहना चाहूँगा कि जिस भी एडमिन, जिस भी चैनल का आपका लगे कि वीडियो का आवाज़ और जो वीडियो में उसका एडमिन का आवाज़ है और बैकग्राउंड म्यूजिक का जो आवाज़ है आपको डिस्टर्ब कर रहा है, तो आप उनको कमेंट में बोलिए कि आपका बैकग्राउंड म्यूजिक डिस्टर्ब करता है, तो वो अपना इम्प्रूव करेंगे। और खैर मैंने म्यूजिक लगाना बंद कर दिया है, तो उम्मीद करता हूँ कि मेरे वीडियोज़ में तो आप लोगों को आवाज़ बिल्कुल अच्छे से सुनाई देती हो। आते हैं अगले क्वेश्चन पे। अक्षय कहते हैं कि सर मुझे ये पूछना है कि किसी भी नंबर का वन टाइम पासवर्ड अपने फ़ोन पे कैसे पता कर सकते हैं।
तो अक्षय जी, काफ़ी ट्रिकी question है आपका कि वन टाइम पासवर्ड अपने फ़ोन पे कैसे पता कर सकते हैं। देखिए, अगर मैसेज के थ्रू है, मैसेज के थ्रू जितनी ओटीपी आती हैं तो मुश्किल है, बट I think शायद अक्षय जी, शायद मैं बोल रहा हूँ, मैं आपको कुछ हैकिंग गलत चीज़ नहीं बताने वाला हूँ। शायद मैं बोल रहा हूँ कि अगर आप कॉल डाइवर्ट कर देते हैं, जिस भी बंदे का ओटीपी अपने फ़ोन पे लाना है, कॉल डाइवर्ट करके अपना नंबर डाल देते हैं, तो शायद अगर कॉल वाला जो ओटीपी है वो आ सकता है और कॉल रिसीव करके आप नंबर ले सकते हैं। फिर मैंने ट्राई नहीं किया है, मैंने सोचा है कि हाँ कैसे आ सकता है, तो अगर आप ट्राई करना, अगर हो जाता है तो अच्छी बात है। अच्छा जी, उम्मीद करता हूँ समझ गए होंगे। अगर नहीं होता है तो फिर कोई चांस नहीं बनता ओटीपी, दूसरे का ओटीपी अपने फ़ोन पे लाने का। संजू गुप्ता जी पूछते हैं which mobile is best under twenty K, बीस हज़ार के अंदर कौन सा मोबाइल बेस्ट है? तो केवल एक मोबाइल बता पाना पॉसिबल नहीं है, लेकिन मैं आपको बताता हूँ दो तीन मोबाइल के नाम। हाँ, Lenovo Z2 Plus करके फ़ोन है, मुझे फ़ोन वो बहुत पसंद आया, बीस हज़ार के रेंज में, उन्नीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे का आया है। और उसका जो स्क्रीन है फाइव इंच का है, बट डिस्प्ले बहुत ही शानदार है और चार जी बी रैम है उसमें, सिक्सटी फोर जी बी उसका इंटरनल स्टोरेज है और एंड्रॉयड सिक्स पे वो चलता है। तो लेनोवो का फ़ोन है और काफ़ी रिलायबल प्रोसेसर भी उसका स्नैपड्रैगन एट ट्वेंटी है, तो आप ले सकते हैं Lenovo Z2 Plus। और अगर मोटोरोला में जाना है तो मोटो एम अभी शायद लेटेस्ट लॉन्च हुआ है और मोटो एम का सेम कॉन्फ़िगरेशन है, बट उसका स्क्रीन 5.5 है। Lenovo Z2 Plus मेरा फर्स्ट प्रेफरेंस रहेगा, तो Lenovo Z2 Plus आप ले सकते हैं अगर आपको लेना है तो। खैर अभी अगर रुक सकते हैं तो आने वाले नए साल में तो बहुत सारे फ़ोन लॉन्च होने वाले हैं। तो ये थे इतने सारे क्वेश्चन और मुझे इसमें विनर चुनने का, खैर सबके सवाल तो ट्रिकी थे और विनर मैं कैसे चूज करूं। विवेक दर्जी जी का तो ब्लॉग प्रमोशन है, खैर उनका भी question अच्छा था। तो ब्लॉग प्रमोशन में मैं कहना चाहूँगा दोस्तों कि best Hindi tricks dot com Hindi tricks के लिए बहुत ही अच्छी साइट है। techyukti के भी कम कंपटीशन में है वो साइट और मैं भी पढ़ता रहता हूँ उनकी, तो आप ज़रूर उनके साइट को एक बार ज़रूर से चेक कीजिएगा, best Hindi tricks dot com. नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मैंने दिया हुआ है और काफ़ी अच्छा लिखते हैं विवेक जी, शायद ये गुजरात से बिलोंग करते हैं। तो विवेक जी का उम्मीद करता हूँ उनके कि question का जवाब मिल गया होगा। विवेक जी question पूछने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मैं विनर सेलेक्ट करना चाहूँगा सौरभ कुशवाहा जी को। सौरभ कुशवाहा भी ब्लॉग प्रमोशन चाहते हैं, तो सौरभ जी ने तो अपना ब्लॉग दिया नहीं है, तो खैर ठीक है, बट सौरभ कुशवाहा जी इस ब्लॉग के विनर बनते हैं। और सेकंड विनर मैं किसको लूँ? सेकंड विनर पे आते हैं सुरजीत कुशवाहा जी। पेटीएम रिचार्ज इन्होंने कहा है, तो सुरजीत कुशवाहा जी आपको पेटीएम रिचार्ज आपको दिया। जो आपने question पूछा था कि ब्लॉगर है, मैंने इसको शिफ्ट किया है, कैसे करते हैं, तो आपके लिए मैंने जो answer मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है, तो आप ज़रूर से चेक कीजिए सुरजीत जी। और कंग्रेचुलेसन आपको कि आप विनर होते हैं इस शो के। तो सुरजीत जी आपसे कांटेक्ट करूंगा मैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आपको ये दूसरा एपिसोड भी पसंद आया होगा। इसी तरह से आप जुड़े रहिए techyukti के साथ और पूछते रहिए क्वेश्चंस। question पूछने के लिए आप नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने फॉर्म का भी लिंक दिया है, तो आप वहां से क्वेश्चंस पूछ सकते हैं। और ऐसा नहीं कि आप एक बार question पूछ ले तो दोबारा आप नहीं पूछ सकते, आप दोबारा तीन बार, चार बार, पाँच बार, जितनी बार पूछना है पूछ सकते हैं।
इंटरेस्टिंग question होगा तो ही हम आपको उस question को इस एपिसोड में लाएंगे अगले एपिसोड में, और अगला एपिसोड अगले शनिवार को चार बजे शाम को आ जाएगा। तो ऐसे ही जुड़े रहिए techyukti के साथ और पढ़ते रहिए techyukti डॉट कॉम और देखते रहिए techyukti यूट्यूब चैनल। तो वीडियो देखने के लिए thanks, तब तक के लिए जय हिंद।